दोस्तों, ब्लड प्रेशर यूं तो हर छोटे बड़े क्लिनिक में डॉक्टर या नर्स नापते हैं, लेकिन आपका बीपी कितना सही नापा जा रहा है ये कहना बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि लखनऊ केजीएमयू में कुछ समय पहले एक शोध में बहुत ही चौंकाने वाले नतीजे सामने आए हैं। दरअसल दोस्तों, नतीजों में पाया गया कि बयालीस प्रतिशत डॉक्टर ऑफ मेडिसिन यानी एमडी गलत ब्लड प्रेशर नापते हैं, जबकि अड़तीस प्रतिशत एमबीबीएस भी ठीक तरह से ब्लड प्रेशर नहीं नापते। हालांकि नर्सों का ये आंकड़ा उनके मुकाबले थोड़ा ठीक है। बत्तीस फीसदी नर्स ऐसी हैं जिन्हें ठीक ब्लड प्रेशर नापना नहीं आता, यानी जितना बड़ा डॉक्टर उतनी ही ज्यादा गलती और उतनी ही ज्यादा जल्दी। दरअसल दोस्तों, हाइपरटेंसी के शिकार मरीज के लिए बेहद जरूरी है कि उसका ब्लड प्रेशर सही तरह से मॉनिटर हो। इसलिए दोस्तों, हम आपसे बता रहे हैं कि किस तरह से गलत ब्लड प्रेशर हमारे अस्पतालों में या डॉक्टर नाप रहे हैं। दोस्तों, ये बात हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये बात कह रही है केजीएमयू की फिजियोलॉजी विभाग की डॉक्टर Narsingh Verma. डॉक्टर Narsingh Verma का कहना है कि ब्लड प्रेशर नापने के लिए सबसे पहले वहां से कपड़ा हटा लें, या अगर कपड़ा ना हटा पाए तो बहुत ही हल्का कपड़ा रहने दें। कपड़ा समतल होना चाहिए और ब्लड प्रेशर नापते समय मरीज को क्रॉस लेग में न बैठने दें, यानी बिल्कुल सीधे बैठें। साथ ही मरीज को कुर्सी पर टेक लगाकर बैठाएं, क्योंकि महज कुर्सी पर टेक न लगाने से ब्लड प्रेशर में पाँच से दस अंकों का फर्क आ जाता है, जो आपके इलाज के लिए काफी महत्वपूर्ण है। डॉक्टर सिंह का कहना है कि अमूमन ज्यादातर गुस्सा करने वाले लोगों को ही हाइपरटेंसी का शिकार माना जाता है, जबकि उसका कोई सीधा संबंध नहीं है। शांत दिखने वाले लोग भी हाइपरटेंसी का शिकार हो सकते हैं। अगर आप में एक दो लक्षण दिखाई दें तो आपको तुरंत अपने बीपी की जांच करानी चाहिए। दोस्तों, अगर आपको एक चीज की दो आंखों के सामने अंधेरा, पसीना आना, सांस फूलना या पैरों में सूजन के लक्षण हैं तो आपको अपना बीपी तुरंत चेक कराना चाहिए, क्योंकि आप हाइपरटेंसी के शिकार हो सकते हैं। या फिर अगर आपकी आयु अधिक है या आप तम्बाकू या अल्कोहल लेते हैं या मोटे हैं या थायराइड की दिक्कत है तो तब भी आपको नियमित रूप से अपना बीपी चेक करवाना चाहिए, या फिर घर पर ही मशीन लाकर खुद चेक कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, हाइपरटेंशन या बीपी की समस्या आजकल आम हो गई है और समय से अगर इसका इलाज न किया जाए तो ये हार्ट अटैक, स्ट्रोक या किडनी पर प्रभाव डाल सकता है। हाई ब्लड प्रेशर की स्थिति में डॉक्टरी इलाज तो जरूरी है ही, साथ ही आप अपने लाइफ स्टाइल या खान पान में भी बदलाव कर सकते हैं, जिसके जरिए आप अपने बीपी को थोड़ा सुधार सकते हैं। इसलिए दोस्तों, हम कुछ फूड आइटम्स लाए हैं जिन्हें आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं और अपने बीपी में सुधार कर सकते हैं। अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन का कहना है कि कद्दू के बीजों में फाइबर की मात्रा काफी होती है, जो कि मोटापा और हार्ट संबंधी बीमारी को दूर करने में काफी मदद करता है, क्योंकि इसमें मैग्नीशियम भी होता है जो ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है। साथ ही दोस्तों, आप अपनी डाइट में हरी सब्जियां भी शामिल करें जो पोटेशियम से भरपूर हो। दरअसल पोटेशियम यूरिन के जरिए अतिरिक्त सोडियम को हमारे शरीर से बाहर निकाल देता है, इसी वजह से ये ब्लड प्रेशर नॉर्मल कर देता है। आप अपनी डाइट में पालक, करमसाग, चुकंदर के हरे पत्ते और बीन्स जैसी चीजें लें। साथ ही दोस्तों, लहसुन में एलिसिन होता है, जिसे हाई ब्लड प्रेशर के लिए रामबाण माना जाता है। इसके अलावा इसमें एंटी माइक्रोबियल या एंटी फंगल प्रॉपर्टीज भी होती है, जो कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है, इसलिए लहसुन जरूर लें। साथ ही ब्लूबेरी, रसबेरी और स्ट्रॉबेरी, इन्हें भी हाई ब्लड प्रेशर की स्थिति में सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद बताया गया है, क्योंकि इनमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हाई ब्लड प्रेशर को कम कर देते हैं। पिछले साल एक स्टडी की गई थी जिसमें चुकंदर में कुछ फोटोकेमिकल्स या एंटीऑक्सीडेंट मिले थे जो हाई ब्लड प्रेशर को कम करने में सहायक सिद्ध होते हैं और ये हार्ट संबंधी बीमारियों को दूर भगाते हैं। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात जो मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा अपने अनुभव के आधार पर, दोस्तों खुश रहने की आदत डालो। खुश रहने की आदत डालना आपके लिए और आपके स्वास्थ्य के लिए और आपके परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आप खुश रहोगे तो बीपी अपने आप ही कम हो जाएगा। मैंने खुद भी इस बात को आजमाया है। इसलिए दोस्तों, हंसो और हंसाओ, चिंता और बीपी दूर भगाओ। Be happy, be healthy.
दोस्तों, स्पेशल खबर देश दुनिया की ताज़ा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है। इसलिए अपडेट न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।